दोस्तों, आप सभी का Free E Shiksha में स्वागत है। उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज से एक नया क्लास शुरू होने वाला है। इस क्लास में सिर्फ current affairs डिस्कस होगा। इसका पढ़ाने का तरीका ये होगा कि 10 से 15 करंट का क्वेश्चन लेंगे, उस क्वेश्चन से जुड़ा हुआ जितना भी पॉइंट होगा सभी पॉइंट को डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपके, आपका एक क्वेश्चन में 10 से 15 जवाब आपको मिल सके। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा, वीडियो पसंद आएगा तो आप इसे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और हो सके तो शेयर भी कीजिएगा। ओके, आज का क्लास हम शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, अड़तालीसवां वर्ल्ड ओपन चेस टूर्नामेंट किसने जीता? तो पी यान, पी, पी यान जो ये तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं और ये टूर्नामेंट को जीता और यह टूर्नामेंट ऑनलाइन हुआ था। इसमें कुल देश 16 देश ने भाग लिया था। कुल खिलाड़ी 120 खिला-, मतलब खिलाड़ी भाग लिए थे। ग्रैंड मास्टर 30 ग्रैंड मास्टर भाग लिए थे। और पी, पी यान बेसिकली ये तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं और ये, ए, 30 ग्रैंड मास्टर में, तो आपको ये, ये चीज़ को, अ, ध्यान में रखना पड़ेगा। और यह, यह क्वेश्चन इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि यह टूर्नामेंट क्या हुआ था, ऑनलाइन आयोजित हुआ था। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। पंजाब एंड सिंध बैंक का नया एमडी एंड सीईओ कौन बना है? ठीक है, यहाँ पे आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि अभी ही साउथ इंडिया बैंक का भी एमडी एंड सीईओ चेंज हुआ था, तो दोनों का नाम ऑलमोस्ट सिमिलर है। तो आप एकदम इस नाम पे एकदम ध्यान रखिएगा। पंजाब एंड सिंध बैंक का नया MD and CEO S Krishnan, S Krishnan बने हैं। और पंजाब एंड सिंध बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? दिल्ली है। पंजाब एंड सिंध बैंक का हेडक्वार्टर दिल्ली है।
केंद्र सरकार ने कुल 177 चीनी ऐप को बैन किया है। टोटल 177 चीनी ऐप बैन किया गया है। फेज वन में 59 ऐप को बैन किया गया है, फेज टू में 118 ऐप को बैन किया गया है। ठीक है, इंग्लैंड के किस पूर्व क्रिकेटर का निधन हो गया? तो डेविड कैपेल, डेविड कैपेल का निधन हो गया है। यह 57 वर्ष के थे। ठीक है, और यह टेस्ट मैच 15 टेस्ट मैच खेले थे और 23 ओडीआई खेले थे। यह क्वेश्चन इस तरीका से भी पूछ, पूछा जा सकता है कि डेविड कैपेल किस खेल से बिलोंग करते थे या यह किस देश के खिलाड़ी थे। तो ये दो तीन तरीका से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की असाधारण बैठक की अध्यक्षता किसने की? जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की असाधारण बैठक की अध्यक्षता किसने की? यह अध्यक्षता सऊदी अरब ने की। अब हम जी ट्वेंटी के बारे में थोड़ा सा जानकारी कर लेते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। इसका स्थापना 1999 में हुआ था और कुल सात देशों ने मिलकर इसका स्थापना किया था। सात देश में Canada, America, France, Britain, Germany, Japan और इटली और इटली थे। अब जी ट्वेंटी में कुल बीस देश हैं और इसका सदस्य भारत भी है। इस बात को आपको ध्यान रखना चाहिए। यह पूछा जा सकता है क्या जी ट्वेंटी में जी ट्वेंटी में भारत इसका सदस्य है? तो भारत जी ट्वेंटी का सदस्य है, ये आप, इसका कोई भी अस्थायी हेडक्वार्टर नहीं है। 2008 में क्या हुआ था कि 2008 में हेड ऑफ द कंट्री, जो कंट्री का हेड होते हैं, किसी कंट्री में प्रधानमंत्री या किसी कंट्री में राष्ट्रपति, जो हेड होते हैं कंट्री का, उसका आपस में मीटिंग आयोजित करने के लिए अनुमति हुई थी सभी के बीच में, कि यह इतना उस समय इम्पोर्टेंस रखने लगा था जी ट्वेंटी देश कि सभी मिलके सोचे कि अब हम लोग आपस में हेड ऑफ द कंट्री भी आ, का जो हेड है वो आपस में मीटिंग करेंगे। उन्नीस सौ निन्यानवे में क्या होता था उस समय, उस समय के जो सभी देश का जो वित्त मंत्री थे ना, जो जो उसका सदस्य देश का जो वित्त मंत्री थे, उसी वित्त मंत्री का आपस में मीटिंग होता था। और ये क्वेश्चन इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे विदेश मंत्रियों की असाधारण बैठक हुई है। यहाँ पे असाधारण बैठक एक्चुअली इसमें हमेशा वित्त मंत्री का बैठक होता है, लेकिन इस बार सऊदी अरब में विदेश मंत्रियों की बैठक हुई थी, इसलिए यह क्वेश्चन कुछ इम्पोर्टेंट हो जाता है एग्जाम के लिए।
ठीक है। और शुरू में जो इसका फर्स्ट मीटिंग हुआ था उसका वाशिंगटन में हुआ था, वाशिंगटन यूएसए में हुआ था, ठीक है। स्पेन, स्पेन एक ऐसा देश है, स्पेन एक ऐसा देश है जो अस्थाई गेस्ट है। ये, ये एक्चुअली क्या होता है, इसका गेस्ट चेंज होते रहता है। तो स्पेन एक ऐसा देश है जिसका अस्थाई परमानेंट गेस्ट को हमेशा इसको जी ट्वेंटी में हमेशा इसको परमानेंट गेस्ट के तौर पे इसको बुलाया जाता है स्पेन को। मार्च में हेड ऑफ द कंट्री के बीच मीटिंग हुआ था और ये सऊदी अरब में वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा हुआ था। ये सऊदी अरब में वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। साउथ इंडियन बैंक का एमडी एंड सीईओ किसे बनाया गया है? साउथ इंडियन बैंक का एमडी एंड सीईओ किसे किसे बनाया गया है? मुरली रामकृष्णन, ठीक है ना। क्योंकि अभी पंजाब एंड सिंध बैंक का आपको बताए थे, वहाँ एस कृष्णन थे और यहाँ पे मुरली रामकृष्णन है, तो दोनों का नाम आपस में मिलता जुलता है, तो आप, आप याद रखिएगा, इस नाम को ध्यान में रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर, साउथ इंडियन बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? केरला में है। इसको याद रखने का ये भी एक तरीका है। साउथ इंडिया है ना, साउथ इंडिया कहाँ है? तो जो भी मुंबई, चेन्नई या तमिलनाडु, कर्नाटका, ये सबको हम साउथ इंडिया बोलते हैं। केरला तो, तो केरला साउथ इंडिया में बिलोंग करता है, इसीलिए इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ पे होगा? साउथ इंडिया की तरफ ही होगा। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सात पे। किस राज्य के विधानसभा ने राज्य के धरोहर स्थलों की सुरक्षा के लिए विधेयक पारित किया? किस राज्य के विधानसभा ने राज्य के धरोहर स्थलों की सुरक्षा के लिए विधेयक पारित किया? एक्चुअली क्या हुआ था ना कि अभी, अभी एक, तो ये असम असम विधानसभा में हुआ था, वहाँ पे एक बिल पास किया गया है और जो भी राज्य का जो धरोहर है अगर उसको और कोई भी नुकसान पहुंचाएगा तो उसके ऊपर कड़ी कार्रवाई की, की जाएगी। तो अभी ये असम विधानसभा ने एक बिल पारित किया था। अब इसके असम के बारे में थोड़ा हम जान लेते हैं। वहाँ का कैपिटल, असम का कैपिटल कहाँ है? दिसपुर है। सीएम कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। सीएम कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। गवर्नर कौन है असम का? जगदीश मुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। किन देशों के बीच नौसेना अभ्यास इंदिरा नेवी का ग्यारहवां संस्करण हुआ? किन देशों के बीच नौसेना अभ्यास इंदिरा नेवी का ग्यारहवां संस्करण हुआ? भारत और रूस के बीच ये ग्यारहवां संस्करण जो हुआ था, अभी ये भारत और रूस के बीच में इंदिरा नेवी अभ्यास होता है और ये ग्यारहवां संस्करण था।
और ये बंगाल की खाड़ी में हुआ था और 4 और 5 सितंबर को हुआ था। 4 और 5 सितंबर को हुआ था और ये हमेशा दो वर्षों में एक बार होता है। इंदिरा नेवी अभ्यास दो वर्षों में एक बार होता है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप याद रखिएगा। दो वर्षों में एक बार इसका अभ्यास होता है। अब हम रसिया के बारे में जान लेते हैं। रसिया का प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन है। रशियन करेंसी क्या है? रूसी रूबल है। रशियन करेंसी क्या है? रूसी रूबल है। Indian chief of naval staff कौन है? Admiral Karambir Singh. Indian chief of naval staff admiral Karambir Singh. Next question पे आते हैं। भारत ने किस देश से अत्याधुनिक ए के दो सौ तीन राइफल भारत में बनाने हेतु बड़ा समझौता किया? भारत ने किस देश से अत्याधुनिक ए के दो सौ तीन राइफल भारत में बनाने हेतु एक बड़ा समझौता किया? तो यह देश रूस है। रूस से एक समझौता किया गया है कि जो पहला बीस हज़ार जो पहला बीस हज़ार ए के दो सौ तीन राइफल होगा भारत रूस से खरीदेगा। उसके बाद भारत में ही यह ए के दो सौ तीन राइफल को बनाया जाएगा। और ये ए के सैंतालीस के परिवार का बेहतरीन राइफल है, ये अत्याधुनिक राइफल है। ए के सैंतालीस के परिवार से ही ये जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2023-24 तक कोल इंडिया 500 परियोजनाओं पे 1.22 लाख खर्च करेगी। कोल इंडिया 2023-24 तक 500 परियोजनाओं पे 1.22 लाख रुपया खर्च करेगी। अब हम कोल इंडिया के बारे में जान लेते हैं। कोल इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ है? कोलकाता है। कोल इंडिया का चेयरमैन कौन है? प्रमोद अग्रवाल है। चेयरमैन कौन है? Pramod Agarwal. Coal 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 minister कौन है? Shri Pralhad Joshi. PSU public sector P, और ये जो कोल इंडिया आता है ये पीएसयू के अंतर्गत आता है, public sector undertaking, public sector undertaking. PSU में ये होता है कि यह जो कंपनी है ये गो, यह कंपनी गवर्नमेंट का है। मतलब ये है, मतलब ये है कि जो इस कंपनी में, में जो गवर्नमेंट का हिस्सा होगा, इस कंपनी में जो गवर्नमेंट का शेयर होगा वो 51% होगा, पचास इक्यावन परसेंट होगा। अगर किसी कंपनी में गवर्नमेंट का शेयर इक्यावन परसेंट होता है तो वह गवर्नमेंट का कंपनी कहलाएगा।
और इसका स्थापना नवंबर 75 में हुआ था। इसका स्थापना नवंबर 75 में हुआ था। तो आज का 10 current affairs हमने डिस्कस किया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।